नमस्कार, मैं निशांत शर्मा, भारतीय अर्थव्यवस्था का विकास विषय के पाठ निर्धनता के भाग दो में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। भाग एक में हमने सीखा कि निर्धनता क्या है, निर्धनता रेखा क्या है, निर्धनों को किन भागों में वर्गीकृत किया जा सकता है एवं देश में निर्धनता के मुख्य क्या कारण हैं। अब हम बात करेंगे देश में निर्धनता को दूर करने के उपायों के बारे में। तो देखिए, बहुत सामान्य तरीका है देश से निर्धनता दूर करने का। जो कारण हमने पढ़े हैं, यदि हम उन कारणों का निवारण कर लें तो देश से निर्धनता अपने आप दूर हो जाएगी। इसीलिए जब आप स्क्रीन पर देखेंगे तो बहुत सारे उपाय उन कारणों का निवारण ही है, जिसमें पहला है जीडीपी की दर को बढ़ाना। एक कारण निर्धनता का था जीडीपी की कम दर। जीडीपी अर्थात सकल घरेलू उत्पाद, जिसे आप विकास की दर भी कह सकते हैं। यदि देश में विकास की दर कम थी तो लोग अधिक निर्धन होने की कगार पर थे, किंतु यदि आप देश में जीडीपी की दर को बढ़ाते हैं, उस बढ़ती वृद्धि दर का फायदा सभी व्यक्तियों, सभी वर्गों एवं समाज के सभी हिस्सों को प्राप्त होता है। यह बढ़ती हुई जीडीपी की दर लोगों के जीवन स्तर को बढ़ाने में कारगर साबित होती है और इसीलिए निर्धनता दूर करने का एक बहुत कारगर उपाय है। दूसरा उपाय निर्धनता को दूर करने के लिए जो उपलब्ध हो सकता है वो है आय के वितरण में सुधार करना। देश में गरीबी का एक मुख्य कारण आय का ऐसा वितरण है जो असामान्य है, जहां पर कुछ लोगों के पास बहुत अधिक धन है तथा कुछ लोगों के पास बहुत कम अथवा कोई भी धन नहीं है। तो यदि इस आय के वितरण में सुधार ले आया जाए, यदि इस आर आय के वितरण को सामान्य बना लिया जाए, तो यह भी निर्धनता को दूर करने के लिए कारगर साबित हो सकता है। अब आय के वितरण में सुधार लाने के लिए हमारे पास दो मुख्य उपाय, राजकोषीय उपाय एवं विधायी उपाय हैं, जिनको हम आगे आने वाली स्लाइड में डिस्कस करेंगे। इसके अलावा एक तीसरा उपाय जो निर्धनता को दूर करने के लिए कारगर साबित हो सकता है वो है जनसंख्या को नियंत्रित करना। निर्धनता के कारणों में एक मुख्य कारण था जनसंख्या में होने वाली अनियंत्रित वृद्धि, जिसकी वजह से देश की प्रति व्यक्ति आय और संसाधन कम हो जाते हैं। किंतु यदि आप देश में जनसंख्या को नियंत्रित कर लें तो आपके सीमित संसाधनों का आप पहले से ज़्यादा अच्छा इस्तेमाल कर पाएंगे और नियंत्रित जनसंख्या के जीवन स्तर को बढ़ा सकेंगे। एक चौथा उपाय निर्धनता को दूर करने के लिए जो उपलब्ध हो सकता है वो है अन्य उपाय। अन्य उपाय के अंदर हमारे पास विभिन्न प्रकार के अलग-अलग उपाय हैं जिन पर भी हम चर्चा आगे आने वाली स्लाइड्स में करेंगे। तो पहले बात करते हैं आय के वितरण को सामान्य बना सकने के लिए राजकोषीय और विधायी उपायों के बारे में।
राजकोषीय उपाय सरकार की कराधान और सब्सिडी की नीति से संबंधित है। राजकोषीय उपायों में एक उपाय हो सकता है कि वह व्यक्ति जिनके पास पास ज़्यादा धन है, अर्थात वह व्यक्ति जो अमीर है, उन पर आप और अधिक कर लगाइए, एवं वह व्यक्ति जिनकी आय कम है अथवा जो गरीब हैं, जो निर्धन है, जिनके पास कोई धन नहीं अथवा बहुत कम धन है, उन पर कर को कम कर दीजिए अथवा उन पर से कर हटा दीजिए। और अमीरों से प्राप्त कर को ऐसी कल्याणकारी नीतियों में लगाइए जिससे निर्धनों का कल्याण हो एवं वह गरीबी रेखा से ऊपर आ सके। और सरकार ऐसा करती भी है। सरकार कर की प्राप्तियों का उपयोग समाज के गरीब वर्गों द्वारा खरीद की जाने वाली वस्तुओं पर सब्सिडी देकर उनका कल्याण करने की कोशिश करती है। इसके अलावा गरीबों को उनके मकानों के निर्माण, स्वरोजगार एवं शिक्षा के लिए भी अलग-अलग समय पर अलग-अलग तरीकों से अनुदान प्रदान किया जाता है। राजकोषीय उपाय के बाद बात करते हैं विधायी उपायों की। विधायी उपाय वह कानूनी उपाय हैं जिसमें श्रमिकों अथवा मजदूरों के लिए न्यूनतम मजदूरी सुनिश्चित की जाती है तथा न्यूनतम मजदूरी अधिनियम के अंतर्गत यह अनिवार्य किया जाता है कि हर नियोक्ता अपने नियुक्त मजदूर को एक न्यूनतम मजदूरी का भुगतान करे। विधायी उपाय के अंदर एक और उपाय न्यूनतम समर्थन मूल्य को स्थापित करना है, जहां किसानों के कल्याण के लिए सरकार फसलों का एक न्यूनतम मूल्य निर्धारित करती है। यदि किसान अपनी फसल को उस न्यूनतम कीमत से अधिक बाजार में बेच सकते हैं तो वह यह कार्य करने के लिए बिल्कुल फ्री हैं, बिल्कुल मुक्त हैं। किंतु यदि बाजार कीमत न्यूनतम समर्थन मूल्य से कम प्राप्त हो रही है तो सरकार की तरफ से किसानों को यह गारंटी है कि न्यूनतम समर्थन मूल्य पर सरकार किसानों से उनकी सारी फसल खरीद लेगी। इसके अलावा गरीबों को शिक्षा का अधिकार देना ताकि उनका जीवन स्तर बेहतर हो सके भी एक विधायी उपाय है। अब बात करते हैं निर्धनता को हटाने के लिए एवं जीवन की गुणवत्ता को बढ़ाने के लिए किए जाने वाले अन्य उपायों के बारे में, जिसमें पहला उपाय है कृषि का विकास। जैसा कि हम जानते ही हैं कि आज भी देश की अधिकतम आबादी कृषि एवं संबंधित क्रियाओं में संलिप्त है एवं गांवों में बसती है। तो यदि आपको देश का विकास करना है, यदि आपको गरीबों का कल्याण करना है, तो सबसे पहला उपाय है देश में रहने वाले कृषि समुदाय का विकास करना, जिसके लिए आप उन्नत बीजें, कृषि का आधुनिकीकरण जैसे उपायों को इस्तेमाल कर सकते हैं। एक दूसरा उपाय हो सकता है देश में मूल्य स्तर में स्थिरता। यदि आपको याद हो, देश में गरीबी का एक मुख्य कारण कीमतों में होने वाली वृद्धि भी है।
तो यदि आप आवश्यक वस्तुओं के मूल्य में एक स्थिरता प्रदान कर सकते हैं तो हर वह व्यक्ति जिसकी आय का स्तर एक पर्टिकुलर पॉइंट पर फिक्स रहता है, वह उस फिक्स्ड आय से, उस स्थिर इनकम से भी अपना कल्याण कर सकता है एवं अपने जीवन के स्तर को उन्नत बना सकता है। एक तीसरा उपाय हो सकता है देश में बेरोजगारी का उन्मूलन। क्योंकि देश की जनसंख्या बेरोजगार है, उनके पास कोई कार्य नहीं है, इसीलिए उनकी आय संकुचित होती है अथवा कोई आय प्राप्त नहीं होती है और वह गरीबी की तरफ खिसक जाते हैं। तो यदि आप देश से बेरोजगारी को कम कर सकते हैं, यदि आप देश से बेरोजगारी को खत्म कर सकते हैं और हर व्यक्ति को उसके अनुसार, उसके क्षमता के अनुसार रोजगार प्रदान कर सकते हैं, तो गरीबी स्वमेव ही खत्म हो जाएगी। एक और उपाय हो सकता है कि आप देश में उत्पादन के लिए श्रम गहन तकनीकों का इस्तेमाल करें। हमें यह ज्ञात है कि किसी भी वस्तु के उत्पादन के लिए आप या तो पूंजी आधारित तकनीकों का इस्तेमाल कर सकते हैं या आप श्रम आधारित तकनीकों का इस्तेमाल कर सकते हैं। पूंजी आधारित तकनीकें क्योंकि पूंजी का अधिक इस्तेमाल करती हैं, इसलिए श्रम की ज़रूरत कम हो जाती है। लेकिन भारत जैसे जैसे देश में जहां बहुत अधिक संख्या में गरीब लोग हैं, गरीब जनसंख्या है, श्रम गहन तकनीकों का इस्तेमाल किया जाना चाहिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा श्रमिकों को, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को रोजगार के अवसर प्राप्त हों। इसके बाद बात करते हैं ऐसे उपायों की जहां गरीबों की न्यूनतम आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए सरकार कुछ प्रावधान कर सकती है। यदि सरकार गरीबों अथवा निर्धनों की न्यूनतम आवश्यकताओं जैसे रोटी, कपड़ा एवं मकान को मुहैया करा सकती है, तो बाकी आवश्यकताओं के लिए बची हुई आय का इस्तेमाल यह गरीब लोग अथवा निर्धन लोग कर सकते हैं। और यदि आपको याद हो तो निरपेक्ष निर्धन वही लोग हैं जो जीवन की न्यूनतम आवश्यकताओं को भी प्राप्त नहीं कर पाते हैं। तो यदि सरकार गरीबों के लिए इन न्यूनतम आवश्यकताओं का प्रावधान कर दे तो यह गरीब निर्धन की परिभाषा में शामिल होंगे ही नहीं। एक और उपाय जो देश में किया जा सकता है वह है पिछड़े क्षेत्रों का विकास। भारत एक बहुत बड़ा देश है जहां कुछ क्षेत्र बहुत अधिक विकसित हैं एवं कुछ क्षेत्र बहुत कम विकसित हैं, किंतु समुचित विकास के लिए यह आवश्यक है कि देश में पिछड़े एवं अगड़े दोनों ही क्षेत्रों पर ध्यान दिया जाए एवं पिछड़े क्षेत्रों पर विशेष ध्यान दिया जाए, क्योंकि वह विकास की धारा से पहले ही बहुत पीछे बह रहे हैं। उसके बाद बात करते हैं स्वरोजगार के अवसर।
यदि सरकार हर व्यक्ति को रोजगार उपलब्ध नहीं करा सकती या हर व्यक्ति को देश में रोजगार प्राप्त नहीं हो रहा, तो सरकार से यह अपेक्षित है कि देश में स्वरोजगार के अवसर उपलब्ध कराए, जहां सक्षम व्यक्ति यदि कहीं और रोजगार प्राप्त नहीं कर सकते तो वह खुद के रोजगार के लिए स्वयं रोजगार के अवसर पैदा कर सके और अपने व्यवसाय को स्थापित करके अन्य लोगों को भी रोजगार दे सके। एक और उपाय जो निर्धनों को निर्धनता रेखा से ऊपर लाने में सहायता कर सकता है, वो है देश में प्रभावी सार्वजनिक वितरण प्रणाली। देश में ऐसी सार्वजनिक वितरण प्रणाली इस्टेब्लिश करने की ज़रूरत है, स्थापित करने की आवश्यकता है, जहां निर्धनों का भला हो सके एवं ऐसे व्यक्ति जो गैर निर्धन है अथवा निर्धनता रेखा के ऊपर है उस वितरण प्रणाली का लाभ ना ले सके। तो राशन की दुकानें अथवा बाकी सार्वजनिक वितरण प्रणाली को इस तरह से संगठित किया जाए कि केवल वह लोग जो वाकई में निर्धन है इस प्रणाली का लाभ ले सके। तो ये हमने बात की गरीबी को दूर करने के अन्य उपायों के बारे में। अब बात करते हैं कि देश में निर्धनता उन्मूलन के लिए सरकार ने किस किस तरह के कार्यक्रम बनाए हैं एवं कब कब ये कार्यक्रम बनाए गए हैं। संक्षेप में अथवा संक्षिप्त में इन कार्यक्रमों को निर्धनता उन्मूलन कार्यक्रम कहा जाता है, जिसमें पहला कार्यक्रम है स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना। स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना गरीब ग्रामीणों को स्वरोजगार के अवसर उपलब्ध कराने के लिए बनाई गई एक योजना है, जिसको 1 अप्रैल 1999 में शुरू किया गया था। स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना में गरीब ग्रामीणों में कमजोर वर्गों पर विशेष ध्यान केंद्रित किया गया है और इसीलिए कम से कम 50 प्रतिशत रोजगार के अवसर अनुसूचित जातियों, जनजातियों, 40 प्रतिशत अवसर महिलाओं एवं 3 प्रतिशत अवसर विकलांगों के लिए अनिवार्य बनाए गए। वर्ष 2011-12 में स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना का राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन में पुनर्गठन कर दिया गया था और राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के बारे में भी हम आगे आने वाली स्लाइड्स में डिस्कशन करेंगे। उसके बाद बात करते हैं दूसरी योजना जिसका नाम है राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका योजना अथवा मिशन। यह योजना ग्रामीण परिवारों को देश की मुख्य धारा से जोड़ने और विभिन्न कार्यक्रमों के जरिए उनकी गरीबी को दूर करने के उद्देश्य से जून 2011 में शुरुआत की गई थी। राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन को आजीविका मिशन के नाम से भी जाना जाता है, जिसका मुख्य उद्देश्य गरीब ग्रामीणों को सक्षम एवं प्रभावशाली संस्थागत मंच प्रदान करके उनकी आजीविका में निरंतर वृद्धि करना, उन्हें वित्तीय सेवाएँ प्रदान करना एवं उनकी पारिवारिक आय को बढ़ाना शामिल है। उसके बाद बात करते हैं संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना की। संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना की शुरुआत 25 सितंबर 2001 को की गई थी। इस योजना का मुख्य उद्देश्य ग्रामीण इलाकों में रहने वाले गरीबों को गरीबी रेखा अथवा निर्धनता रेखा से ऊपर उठाना है। इसका एक और मुख्य उद्देश्य ग्रामीण क्षेत्रों में स्थायी सामुदायिक संपत्तियों को निर्मित करना एवं खाद्य सुरक्षा के साथ मजदूरों को रोजगार की संभावनाएँ उपलब्ध कराना है। यह योजना समाज के कमजोर वर्गों, विशेष रूप से महिलाओं, अनुसूचित जातियों, अनुसूचित जनजातियों को जोखिम भरे व्यवसायों से हटाने से संबंधित है एवं बच्चों के माता-पिता पर विशेष ध्यान केंद्रित करती है। उसके बाद बात करते हैं प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना की। यह योजना पहली बार वर्ष 2000-2001 में ग्रामीण क्षेत्रों में पाँच महत्वपूर्ण बिंदुओं के विकास पर ध्यान केंद्रित करने से शुरू की गई थी। ये पाँच बिंदु प्राथमिक स्वास्थ्य, प्राथमिक शिक्षा, आवास, ग्रामीण सड़कें एवं पेयजल और पोषण है। वर्ष 2001-2002 में इसमें एक और बिंदु शामिल किया गया है जो ग्रामीण क्षेत्रों के विद्युतीकरण से संबंधित है। इस योजना के तीन प्रमुख घटक हैं, जिसमें पहला घटक है प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, दूसरा घटक है प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना जो ग्रामीण विकास से संबंधित है, एवं तीसरा घटक है प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना जो ग्रामीण पेयजल योजना से संबंधित है। इसके बाद बात करते हैं जयप्रकाश रोजगार गारंटी योजना की, जिसे पहली बार वर्ष 2002-2003 के बजट में प्रस्तावित किया गया था और इस योजना का मुख्य उद्देश्य देश के गरीबतम जिलों में रोजगार की गारंटी सुनिश्चित करना था। उसके बाद बात करते हैं छठी योजना की, जो स्वर्ण जयंती शहरी रोजगार योजना है, जिसे 1 दिसंबर उन्नीस सौ सत्तानवे को शुरू किया गया था। इस योजना का मुख्य उद्देश्य स्वरोजगार या मजदूरी रोजगार के माध्यम से शहरी बेरोजगारों एवं अल्प बेरोजगारों को लाभकारी रोजगार के अवसर प्रदान करना है। नेहरू रोजगार योजना एवं प्रधानमंत्री एकीकृत शहरी गरीब उन्मूलन कार्यक्रम इस योजना में सम्मिलित कर दिए गए थे। इसके अलावा इस योजना में दो प्रमुख योजनाएँ शहरी स्वरोजगार कार्यक्रम एवं शहरी मजदूरी रोजगार कार्यक्रम है, जिनका मुख्य उद्देश्य शहरी बेरोजगारों एवं अल्प रोजगारों को लाभकारी अवसर उपलब्ध कराना है। बात करते हैं प्रधानमंत्री रोजगार योजना की। प्रधानमंत्री रोजगार योजना केंद्र सरकार की एक पहल है, जिसका उद्देश्य शिक्षित बेरोजगार युवाओं को स्वरोजगार के अवसर प्रदान कराना है। यह योजना पहली बार उन्नीस सौ तिरानवे में शुरू की गई थी एवं इस योजना के तहत शिक्षित बेरोजगार बिना किसी कोलेटरल के एक लाख रुपए तक का ऋण बैंकों से प्राप्त कर सकते हैं। इस योजना में प्रमुखतः सभी आर्थिक क्रियाएं शामिल हैं, जिसमें कृषि और संबंधित गतिविधियां भी शामिल हैं, किंतु प्रत्यक्ष रूप से कृषि कार्यों को इस योजना के अंतर्गत शामिल नहीं किया गया है। उसके बाद बात करते हैं न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम की। न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम अथवा मिनिमम नीड्स प्रोग्राम को पांचवें पंचवर्षीय योजना के पहले वर्ष में पेश किया गया था, ताकि कुछ बुनियादी न्यूनतम ज़रूरतों को देश में पूरा किया जा सके एवं देश में लोगों के जीवन स्तर को सुधारा जा सके। इस कार्यक्रम में कुछ मुख्य घटक शामिल हैं, जिनमें ग्रामीण स्वास्थ्य, ग्रामीण जलापूर्ति, ग्रामीण विद्युतीकरण, प्राथमिक शिक्षा, प्रौढ़ शिक्षा, पोषण, शहरी मलिन बस्तियों का पर्यावरणीय सुधार, भूमिहीन मजदूरों के लिए मकान जैसे मुख्य घटक शामिल हैं। उसके बाद बात करते हैं देश में जारी 20 सूत्रीय कार्यक्रम की। 20 सूत्रीय कार्यक्रम की घोषणा पहली बार वर्ष 1975 में की गई थी। उसके बाद वर्ष 1982, 1986 तथा 2006 में इसे पुनर्गठित किया जा चुका है। वर्तमान में जो 20 सूत्रीय कार्यक्रम देश में लागू है वह 2006 में आया था एवं इस कार्यक्रम का मूल उद्देश्य पिछड़े एवं निर्धन व्यक्तियों के जीवन स्तर में सुधार करना है। इस कार्यक्रम में शामिल 20 सूत्र हैं गरीबी हटाना, जनशक्ति बढ़ाना, किसान मित्र, श्रमिक कल्याण, खाद्य सुरक्षा, सबके लिए आवास, शुद्ध पेयजल, जन जन का स्वास्थ्य, सबके लिए शिक्षा, अनुसूचित जाति, जनजाति, अल्पसंख्यक एवं अन्य पिछड़ा वर्ग का कल्याण, महिला कल्याण, बाल कल्याण, युवा विकास, बस्ती सुधार, पर्यावरण संरक्षण एवं वन समृद्धि, सामाजिक सुरक्षा, ग्रामीण सड़क का विकास, ग्रामीण ऊर्जा, पिछड़े क्षेत्रों का विकास एवं ई शासन। उसके बाद बात करते हैं महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम की, जिसको सामान्य अथवा आसान शब्दों में मनरेगा कहा जाता है। यह भी केंद्र सरकार की एक गारंटी योजना है, जिसे सितंबर 2005 को विधान द्वारा लागू किया गया था।
यह योजना प्रत्येक वित्तीय वर्ष में किसी भी ग्रामीण परिवार के उन वयस्क सदस्यों को न्यूनतम 100 दिन का रोजगार उपलब्ध कराती है जो प्रतिदिन 220 रुपए की सांविधिक न्यूनतम मजदूरी पर सार्वजनिक कार्य संबंधित अकुशल मजदूरी करने के लिए तैयार हैं। इस अधिनियम के तहत पुरुषों एवं महिलाओं के बीच मजदूरी को लेकर किसी भी प्रकार की भेदभाव की अनुमति नहीं है। इसीलिए पुरुषों एवं महिलाओं को समान कार्य के लिए समान वेतन का भुगतान किया जाता है। अंत में बात करते हैं प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के बारे में। मुद्रा का तात्पर्य यहाँ micro units development refinance agency से है। इस योजना को अप्रैल 2015 में शुरू किया गया था एवं कोई भी व्यक्ति जो अपना खुद का व्यवसाय शुरू करना चाहता है वह प्रधानमंत्री योजना के तहत कुछ शर्तों को पूरा करते हुए 10 लाख रुपए तक के लोन के लिए आवेदन कर सकता है। अब आपने देखा कि किस तरह से देश में अलग-अलग समय पर अलग-अलग निर्धनता उन्मूलन कार्यक्रम लागू किए गए। पर सवाल यह उठता है कि क्या यह निर्धनता उन्मूलन कार्यक्रम उतने ही कारगर साबित हुए जितनी इनसे अपेक्षा थी? तो हम समीक्षा करते हैं इन निर्धनता निवारण कार्यक्रम अथवा निर्धनता उन्मूलन कार्यक्रमों की। तो इन निर्धनता उन्मूलन कार्यक्रमों से बिल्कुल जाहिर तौर पर देश में विकास हुआ है, गरीबों का प्रतिशत कम हुआ है। यदि आप देखेंगे तो गरीबी रेखा से नीचे की जनसंख्या का प्रतिशत 1973 में 46 प्रतिशत था, जो कि 2011-12 में घटकर केवल 21.9 प्रतिशत ही रह गया। इसके साथ ही गरीबों अथवा मजदूरों को प्राप्त होने वाली मजदूरी की दर भी समय के साथ लगभग दुगनी हो गई है। किंतु अभी भी देश में गरीबों की स्थिति अथवा निर्धनता की स्थिति को लेकर कोई बहुत क्रांतिकारी परिवर्तन नहीं आया है और इस क्रांतिकारी परिवर्तन ना आने के मुख्य कारण हमें सामने स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं, जिनके बारे में हम बात करते हैं। सबसे पहला कारण कि क्यों यह निर्धनता निवारण कार्यक्रम अथवा निर्धनता उन्मूलन कार्यक्रम उतने कारगर साबित नहीं हुए जितना कि इनसे अपेक्षा था, क्योंकि प्रशासन और संबंधित कर्मचारी जो इन कार्यों को क्रियान्वित करने के लिए काम पर लगाए गए थे, वह इन कार्यों को करने में अक्षम पाए गए एवं निर्धनता उन्मूलन कार्यक्रमों में शामिल जटिल प्रक्रियाओं को समझ नहीं पाए, क्योंकि कार्य करने वाले प्रशासनिक अधिकारी ही कार्यक्रमों को समझ नहीं पाए, इसलिए कार्यक्रम प्रभावी ढंग से लागू नहीं हो पाए। इसके अलावा कार्यक्रमों को लागू करने के बाद उनकी निगरानी करने के लिए कोई एजेंसी नहीं बनाई गई, जिस वजह से कार्यक्रम कितने कारगर साबित हुए इसका माप भी निर्धारित नहीं हो सका। इसके अलावा कार्यक्रमों के प्रभारियों ने जिन लोगों को कार्यक्रम को क्रियान्वित करने की जिम्मेदारी दी गई, उन्होंने गांवों के अंदरूनी एवं दूर दराज इलाकों में स्थित गरीब व्यक्तियों की तुलना में ज़्यादा ध्यान बाहरी एवं पास के इलाकों में स्थित शिक्षित, अमीर एवं साधन संपन्न व्यक्तियों पर दिया, क्योंकि गरीबों तक उनके लिए मिली सहायता पहुंचती ही नहीं थी, इसीलिए यह कार्यक्रम उतने कारगर साबित नहीं हुए। एक तीसरा कारण, जिन संस्थाओं से ऋण, विपणन जैसी सुविधाएं प्रदान करने की अपेक्षा थी, वह संस्थाएं बहुत सहायक साबित नहीं हुई। साथ ही लोगों को, एजेंसियों को एवं व्यक्तियों को निर्धन की परिभाषा भी बहुत अच्छे से समझ नहीं आई, जिस वजह से बहुत से ऐसे व्यक्ति जो कि गैर निर्धन थे, उन्होंने भी निर्धनों के लिए बनाए गए इन कार्यक्रमों की योजनाओं का लाभ उठा लिया। इसके अलावा ग्रामीण क्षेत्रों में खास तौर पर शक्तिशाली समूहों ने उन्मूलन कार्यक्रम के वितरण तंत्र पर अपना नियंत्रण स्थापित कर लिया, जिसके परिणाम स्वरूप वितरण पैकेज में बड़े पैमाने पर रिसाव होने लगे एवं गरीबों को उनके लिए आवंटित सहायता से केवल सहायता का एक टुकड़ा ही प्राप्त हुआ। इसके अलावा गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम क्योंकि सरकार द्वारा प्रायोजित थे, इसमें लोगों की भागीदारी कम रही। इसके अलावा जो रणनीति बनाई गई गरीबों के उन्मूलन के लिए या गरीबी के उन्मूलन के लिए, वह देश के विकास रणनीति से जुड़ नहीं पाई और क्योंकि देश के विकास दर अथवा रणनीति के साथ गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम जुड़ नहीं पाए, इसलिए कोई बहुत कारगर रिजल्ट या परिणाम हमें प्राप्त नहीं हुए। इसके अलावा इन तथ्यों पर विचार नहीं किया गया कि गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम जिन लोगों के लिए बनाए जा रहे हैं उनमें जागरूकता की कमी है एवं पहल की कमी है, जिस कारण वह इन योजनाओं के लागू होने के बाद भी इनका लाभ नहीं उठा पाए। इस वीडियो में हमने सीखा कि निर्धनता के कारण क्या हैं, निर्धनता निवारण के लिए किस प्रकार के कार्यक्रम आवश्यक हैं और किन उपायों के द्वारा निर्धनता को देश से दूर किया जा सकता है। इस वीडियो में हमारे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।